भजन सहेता अध्याय तैटीस भजन सहेता अध्याय तैटीस हे धर्मियों यहुआ के कारण जैजिकार करो क्योंकि धर्मिय लोगों को स्तूति करनी सो होती है बिना बजा बजा कर यहुआ का धन्यवात करो दस्तारवाली सारेंगी बजा बजा कर उसका भजन गाओ उसके लिए नया गीद गाओ जैजिकार के साथ भली भाती बजाओ क्योंकि यहुआ का वचन सीधा है उसका सब काम सच्चाई से होता है वह धर्म और न्याय से प्रिती रखता है यहुआ के करोना से प्रुत्वी भरपूर है आकाश मंडल यहुआ के वचन से और उसके सारे गन उसके मुह की श्वास से बने वह समुदर का जल धेर की नाई इकटा करता वह गहरे सागर को अपने भंडार में रखता है सारी प्रुत्वी के लोग यहुआ से डरे जगत के सबनिवासी उसका भह माने क्योंकि जब उसने कहा तब हो गया जब उसने आग्या दि तब वास्तों में वैसा ही हो गया यहुआ अन्य जातियों की युक्तियों को व्यर्थ कर देता है वह देश-देश के लोगों की कलपनाओं को निश्फल करता है यहोवा की युक्ति सर्वदा स्थीर रहेगी, उसके मन की कलपनाएं पीड़ी से पीड़ी तक बनी रहेगी, क्या ही धन्य है वह जाती जिसका परमेश्वर यहोवा है और वह समाज जिसे उसने अपना निजभाग होने के लिए चुन लिया हो, यहोवा स्वर्गसे दुर्ष का विचार करता है, कोई ऐसा राजा नहीं, जो सेना की बहुतायत के कारण बच सके, वीर अपनी बड़ी शक्ति के कारण छुट नहीं जाता, बच निकलने के लिए घोड़ा ब्रत है, वह अपने बड़े बल के द्वारा किसी को नहीं बचा सकते, देखो, यहोवा के दुर उसके डर्वयो पर है, और उन पर जो उसके करुणा की आशा रखते है, बनी रहती है, कि वह उनके प्रान को मृत्यू से बचाए, और अकाल के समय उनको जीवित रखे, हम यहोवा का आसरा देखते आये है, वह हमारा सहायक और हमारी ढाल ठहरा है, हमारा रधय उसके कारण आनंदित होगा, क्योंकि हमने उसके पवित्र नाम का भरोसा रखा है, हे यहोवा, जैसी तुझ पर हमारी आशा है, वैसी ही तेरी करुणा भी हम पर हो